हेलो एवरीवन स्वागते आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWD जॉप में यदि आप सरकारी सिक्षक बनना चाते हैं तो बिल्कुल पर्मानेंट वेकेंसी का नया नूटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें 1450 से भी अधिक जो है पर्मानेंट पोस्ट है उम्र की यदि हम बात करें तो 18 से लेकर 42 वर्स जो है इसमें सामने कैटिगरी की उम्र रखी गई है आयू सीमा में छूट जो है वो बिल्कुल इसमें मिलेगी महला वर्ग में चाहे वो अन्मेरिट है तो 5 साल की छूट तो इसमें रखी गई है बाकी और कैटिगरी को कितनी छूट दी गई है नूटिफिकेशन में देखेंगे सैलरी जैसे की मैंने थमनेल में लिख दिया है कि पे स्केल जो है 9300 से 34800 विद ग्रेड पे ओफ रुपीज 4200 यानि आपकी सैलरी 55,000 यहाँ पर बनेगी आज से ही जो है आविदन स्टार्ट है तो चलिए देख लेते हैं 23 pages की PDF फाइल है बहुत आराम से जो है देखिएगा सुनिएगा अगर आप आविदन करने के इच्छोक रहेंगे क्योंकि काफी अच्छी वेकेंसी है पर्मानेंट वेकेंसी है एज जो है इसमें 18 से लेकर 42 यर जैसा की थमनेल में मैंने आपको बता दिया और कितनी जो है आयू सीमा में छूट है तो SC कैटिगरी को 5 साल की बैकवर्ड क्लासिस को 5 साल की यानि 47 यर तक और महला कैंडिडेट चाहे कोई भी विडो हैं डाइवोर्ड हैं तो 5 साल की चूट है अनमेरिट भी वोमेन को यहाँ पर अनमेरिट वोमेन को भी जो है 5 साल की चूट दी गई है ठीक है सेलरी आपको देख सकते हैं जो भी आप लोगों को थमनेल में बताया जाता है जौब के संबंद में जो भी जानकरी दी जाती है बिल्कुल रियल होती है जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होता है और मुझे पता लगता है तो आप लोगों के लिए वीडियो बना दिया जाता है ताकि आप लोग समय से पहले आवेदन कर सकें तो आवेदन आज से ही स्टार्ट है 12 अगस्त 2024 आज ही है और 21 अगस्त 2024 तक आवेदन आप कर पाएंगे 12 बजे तक पोस्ट का नाम क्या है तो पोस्ट का नाम है प्राइमरी टीचर प्राइमरी टीचर ग्रूप C सर्विस डिपार्टमेंट ओफ एलिमेंटरी एजुकिशन हर्याना की तरफ से है प्राइमरी टीचर मेवाद के अडर से वेकैंसी है जनरल की 607 वेकैंसी SC की 300 BC की 242 है BCB की 170 है EWS के अडिरेट के लिए 71 है सीट एक्सर्विसमें जनरल की 50 है SC X सर्विसमें में 6 है BCA 5 है और BCB 5 है तो कुल जो है यहाँ पर 1456 1456 पदों पर वेकैंसी आई हुई है PWD के लिए यहाँ पर जो है टोटल पोस्ट जो है 58 है ठीक है क्वालिफिकेशन क्या मांगी जा रही है तो इसमें क्वालिफिकेशन जो है Senior Secondary यानि 12th 50% मार्क्स के साथ में और 2 साल का Diploma in Elementary Education या आपने B.L.Ed किया है 4 Year Bachelor of Elementary Education 12th के साथ में या आपने Special Education में Diploma किया है या फिर आपने Graduation के साथ में किसी भी नाम से आपकी राज्य में जाना जाता है Diploma in Elementary Education तो Primary Level का कोई भी जो है आपके पास Diploma, डिग्री है जिस भी नाम से जाना जाता है तो आप यहां पर Primary Teachers के लिए आविदन कर सकते हैं लेकिन यहां हर्याना में जब वेकैंसी निकलती है तो यह condition रहती है कि आपने हिंदी या संस्कृत 12th में या Graduation में या Master Degree आपने हिंदी हिंदी आपने पढ़ी जरूर होनी चाहिए खीक है शिक्षक भरती के जो भी विज्यापन हर्याना में निकलते हैं तो वहां पर यह condition तो सभी में रहती है कि आपके पास जो है हिंदी टैन से लेकर Higher Qualification जहां तक आपने की है वहां हिंदी आपने जरूर पढ़ी हो साथ में जो है इसमें Agitate जो है आपका Qualify होना चाहिए State Tat आपका Qualify होना चाहिए आप किसी भी राज्य के Candidate है अगर आपने Agitate Qualify किया हुआ है तो आप यहां पर बिल्कुल आविदन कर सकते हैं Primary Teacher की Vacancy है तो B.A.D. वाले इसमें आविदन नहीं कर पाएंगे Date of Publication तो यह 9 अगस्त को आ गया था और आज से आविदन स्टार्ट है Closing Date जो है 21.08.2024 इसमें Fees जो है कितनी लग रही है वो देख लेंगे Table of Contents में जो है आप लोग जो भी देखना चाहें Detail of Post, Qualification, Relaxation in Age, Reservation Detail of Fees के लिए 6, Serial No. 6 पर चलेंगे और यह है Page No. 9 How to Apply, कैसे Apply करना है तो उसके लिए आपको Page No. 9 और 10 यह दोनों देखना है तो हम देख लेते हैं Page No. 9 तो यह रहा Detail of Fees इसमें जो है Fees Male या Female General Category के 150 रूपीज है चाहे वह है अन्यराजी के Candidate हूँ जो Female Candidate है हर्याना की उनकी Fees जो है कम है 75 SCBC EWS Candidate हर्याना के Male की 35 रूपीज है Only और Female Candidate की जो Fees है वो केवल और केवल 18 रूपे है 18 ठीक है तो बहुत ही जो है कम Fees है PWD की कोई Fees नहीं है Selection, Examination and Slabers तो रिटन एक्जाम होगा 95 marks Slabers क्या पैटर्न रहेगा वो आपको जो है यहाँ दिया गया है उसे आप देख लेंगे कैसे अपलाए करना है यह आपको पढ़ना है आपको notification कहां से देखने को मिलेगा चलिए आप लोगों को बता देते हैं सबसे पहले जो है हर्यान स्टाफ सेलेक्शन कमीशन की official website पर आप आएंगे यहाँ पर देखे आपको 4th number जो section है Home, About, Recruitment और Advertisement इस 4th number पर आपको क्लिक करना है आप इस पर क्लिक करेंगे तो advertisement आपको दिखाई देगा सबसे ओपर बिलकुल नया विज्यापन 9 अगस्त का तो इस पर जो है आप लोग क्लिक कर लेंगे download ठीक है और यह पूरा notification तो जब भी आप form apply करें पूरा notification पढ़ें कौन कौन सी document जो है upload करने हैं तो यह सब आपको देखने हैं ठीक है